चरखा जब चलाना हो तो कस्तूरबा जी तो माहिर थी चरखा चलाने में, हिंदी में या मराठी में वो हमेशा वो ही होता है, लेकिन इंग्लिश में वी और डब्ल्यू एक सीन है ही, लेटरिन साफ करने का, संडास साफ करने का सीन है। गांधी एक पड़ाव है जो काफ़ी मायने रखता है मेरे लिए, क्योंकि मैं नोटिस भी हुई उसमें कि ये एक एक्ट्रेस है, यानी जो स्ट्रगल जो करना पड़ता है वो थोड़ा सा कम हो गया, ऐसा ही मैं कहूँगी। और फिर गांधी के ज़माने में <coughs> ये इंडो ब्रिटिश फिल्म थी, वहाँ पे क्रू, आधा क्रू ब्रिटिश था, आधा क्रू हिंदी था। तो उसमें काम करते वक्त और भी एक अनुभव आया। उसकी स्क्रिप्ट हमको पहले से मिल गई थी, लेकिन 27 से लेके 74 तक ये मुझे लाइफ स्पैन बताना था और बीच-बीच में बताना था। I mean लगातार ऐसे नहीं था, कुछ चार सीन छोड़ के फिर बाद वाले सीन में सडनली थोड़ी सी एज बढ़ गई है, एकदम से एज नहीं बढ़ गई है, थोड़ी थोड़ी बढ़ रही थी, यानी 27, फिर 35, फिर सैंतालीस और फिर ऐसे बढ़ती बढ़ती गई थी। तो उस पर मुझे काम करना पड़ा। वो भी एक मज़ेदार बात हुई कि सेवेंटी, सेवेंटी फोर जब कस्तूरबा जी चल बसी, तब से लेके सेवेंटी, ट्वेंटी सेवन तक थोड़ा सा पीछे आना पड़ा। फिर कौन सी घटना, चूँकि गांधी ये रियल स्टोरी है तो उसके सन हमको पता थे कि ये चले जाओ कब, क्विट इंडिया मूवमेंट कब हुआ, या बर्निंग इंग्लिश क्लॉथ ये कब हुआ, साउथ अफ्रीका से आए कब, उन्होंने पहले कांग्रेस में पहला भाषण कब दिया, फिर उनको, यानी ये सारी चीज़ें उनके हमको सन पता थे। तो सन, उसके सन, उसका साल, वो सेवेंटी फोर में वो चल बसी, वहाँ से उस साल में कितने साल की होगी, ये इतने कैलकुलेशंस करके हर सीन में मेरे कौन, मैं कौन कितने साल की होंगी, ये मुझे कैलकुलेट करना पड़ा था। और फिर उसके हिसाब से फिर मेकअप, हेयर, ये सब करना पड़ा था। तो ये, ये मेरा अपना स्टडी था और वो डिस्कस करना वो मेकअप मैन के साथ और हमारी हेयर ड्रेसर के साथ वो हमने किया। और फिर जो, जो भी वो करना था कि कौन सा सीन आज कर रहे हैं, तो मेकअप मैन को ये सीन कर रहे हैं, तो इसमें कौन से साल की, ये साल की, ओके चलो मैं मेकअप करता हूँ। <laughs> इस तरीके से वहाँ पे होता था। दूसरा चरखा ट्रेनिंग, क्योंकि चरखा जब चलाना हो तो कस्तूरबा जी तो माहिर थी चरखा चलाने में, असल में सबसे ज़्यादा सूत काट-, काटने वाली ऐसा भी उनको वो मिला था, आई मीन वो थी उस वक्त। तो चरखा चलाते चलाते भी एक, एक दूसरा सीन था, इसलिए चरखा ट्रेनिंग भी ज़रूरी था। इंग्लिश में फिल्म थी इसलिए एलोक्यूशन ज़रूरी था। हाँ, हालांकि लहजा नहीं चाहिए था उनको, कोई ऑक्सफोर्ड वगैरह ऐसा नहीं, लेकिन टी और डी का T and D, correct my T's and D's and W's and V's, क्योंकि हमारे अ, हिंदी में या मराठी में वो हमेशा वो ही होता है, लेकिन इंग्लिश में वी और डब्ल्यू इसका उच्चार वो होता है, लेकिन वी जब आता है तो वो वो होता है और डब्ल्यू जब आता है तो वो होता है। <laughs> ये मुझे तब पता चला। ये ऐसी सारी चीज़ें सीखने को मिली। यानी मुझे लगता है ये सीखना और सारी बातें कलेक्ट करना, ये हर फिल्म मुझे वो करने के लिए मजबूर कर देती है कभी-कभी, क्योंकि हर फिल्म में हम अलग-अलग कैरेक्टर्स करते हैं। हर फिल्म में कैरेक्टर्स जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। जैसे मैंने कस्तूरबा किया है, सारांश किया है, सारांश की कैरेक्टर जो है और कस्तूरबा की कैरेक्टर है, दोनों ओल्डर कैरेक्टर्स हैं, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, क्योंकि एक तो एक औरत थी जो नाइनटीन टेन, ट्वेंटी, थर्टीज़ में अपने हस्बैंड के साथ, हस्बैंड उसका इतना पॉपुलर था और वो कुछ काम कर रहे थे, यानी गांधी जी काम कर रहे थे, और उनको समझ के उनके पीछे चलना चाह रही थी वो। और कस्तूरबा खुद अनपढ़ थी, लेकिन अनपढ़ होना और समझदार होना दोनों अलग बातें हैं। कस्तूरबा बहुत समझदार थी, बहुत इंटेलिजेंट मैं कहूँगी थी, और सोचने वाली थी। और इसलिए जब गांधी जी ने कुछ कहा तो वो उसको विरोध ज़रूर करती थी, लेकिन जब उनको गांधी जी समझाते थे वो समझ जाती थी और फिर वो अपना वो बदल देती थी। जैसे एक सीन है ही लेटरिन साफ़ करने का, संडास साफ़ करने का सीन है, तब वो पहले नहीं मानती है और फिर वो मान जाती है कि हाँ मैंने भी गलती की झगड़ के और मैं भी वही करूँगी, गांधी जी भी कर। तो ये अंडरस्टैंडिंग जो है वो आखिर तक कस्तूरबा के इसमें था। गांधी जब हुई तो गांधी के बाद मुझे बहुत सारे माँ के रोल्स आए, बहुत ज़्यादा। तो मैंने कर भी लिए नाइवली, ये सोच के कि मैं कितनी यंग हूँ, ये पता चलेगा लोगों को और आ, मुझे वैसे रोल्स दे देंगे, लेकिन किसी ने ऐसे रोल्स नहीं दिए। हमेशा मुझे <laughs> माँ का ही रोल करना पड़ा और वो मैंने, चलो मैंने किया, पैसा भी मिल रहा था, इंडस्ट्री में नाम भी मिला था, तो कर ही लिया। लेकिन जो भी रोल किया है मैंने, तो गांधी के बाद तो ऐसे हुआ कि नोटिस तो हुई, काम भी मिलने लगा, लेकिन <laughs> ये हुआ कि मुझे सारे माँ के रोल्स आना शुरू हो गए और मैं तंग आ गई थी माँ के रोल्स। हमेशा ये होता था कि नहीं नहीं, सिर्फ ओल्डर नहीं है, younger role, young to old है। अब यंग टू ओल्ड यानी क्या, चार सीन्स यंगर डेज़ के हैं जब बच्चे छोटे होते हैं, और उसके बाद मेन फिल्म में बड़ी यानी माँ का रोल होता था। तो ये होते होते जब होने लगा ज़्यादा, तो हाँ, एक बार तो जेम्स आइवरी साहब ने मुझे पूछा था, heat and dust नाम की फ़िल्म थी, उसके लिए उन्होंने बुलाया कि आप आके मिल मिल लीजिए। तो मैं गई तो उन्होंने पूछा आपने गांधी में रोल किया था? मैंने कहा हाँ। तो he said who did older Kasturba? I said I did older Kasturba. तो कहने लगे विथ मेकअप? मैंने कहा या आई मेकअप के साथ वो हुआ था, मैंने ही किया है वो रोल। तो फिर बोला नहीं नहीं, मुझे मेकअप यूज़ नहीं करना है और uh, मुझे 55, I thought you are fifty in your fifties, तो <laughs> मैंने आपको बुला लिया था, I am so sorry, लेकिन मैं मेकअप नहीं यूज़ करना चाहता हूँ, विदाउट मेकअप वगैरह। तो वो तो रोल मैंने किया नहीं, वो बाद में दीना जी ने रोल किया था। एनीवे, सो ये एक मज़े के तौर पे मैंने <laughs> बता दिया कि ये भी हुआ था मेरे साथ।